Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. स्वागत करते हैं सभी बच्चों का इस स्पेशल एग्जाम स्पेशल क्लास में, जिसमें हम कर रहे हैं प्री बोर्ड 2023, जो कि हमें पेपर जो दिए गए थे, PRACTICE PAPER कह लीजिए या सैम्पल पेपर कह लीजिए, हमें जो बोर्ड की तरफ से माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल की तरफ से पेपर उपलब्ध कराए गए थे, उसका हम यहाँ पर सोल्यूशन करने आए हैं। और ये है आपका पेपर नंबर टू, ओके, जिसको आप सेट बी भी बोल सकते हैं। ओके, सेट बी कहिए या पेपर नंबर टू कहिए। तो चलिए, कक्षा बारहवीं के लिए स्कीम आपकी वही है जो आपको पता है, सेवेंटी मार्क्स का टोटल आपका क्वेश्चन पेपर आने वाला है, तीन घंटे आपको समय दिए जाएंगे। तो चलिए करते हैं इसका सोल्यूशन। सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे, ओके, और ऑब्जेक्टिव के बाद हम वेरियस वेरियस सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देखेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। चलिए आइए तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो यहाँ पर आउट ऑफ फोर ऑब्जेक्टिव हमको एक ऑब्जेक्टिव का चुनाव करना है। तो पहला क्वेश्चन दिया गया, यदि किसी बंद पृष्ठ के से गुजरने वाला कुल विद्युत फ्लक्स शून्य है तो निम्नलिखित में से कौन सा सही है। देखिए अगर कोई बंद पृष्ठ है और उससे गुजरने वाला कुल विद्युत फ्लक्स शून्य है तो आपके पास फ्लक्स का मान क्या होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, और Q upon epsilon naught zero है तो दो चीज़ें हो सकती हैं, मतलब क्या हो सकती है, कुल आवेश का मान शून्य हो तो दो चीज़ें, या तो आवेश ही उपस्थित ना हो और दूसरा अगर आवेश उपस्थित हो तो बराबर और विपरीत आवेश उपस्थित हो। बराबर और विपरीत आवेश जब उपस्थित होते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, विद्युत द्विध्रुव। तो कह रहा बंद पृष्ठ के अंदर कोई आवेश उपस्थित नहीं होना चाहिए। हाँ ये एक कंडीशन तो है मगर परिपूर्ण नहीं है। बंद पृष्ठ के बाहर कोई आवेश उपस्थित नहीं होना चाहिए, इससे कोई मतलब नहीं हमारा। बंद पृष्ठ के अंदर कोई विद्युत ध्रुव उपस्थित हो सकता है, जी हाँ करेक्ट आंसर है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, सी होगा, क्योंकि अगर द्विध्रुव उपस्थित है तब भी फ्लक्स का मान कितना होगा, जीरो होगा। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है, विद्युत धारा घनत्व और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्र, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का आपको बताना है कि दिशा क्या होगी। देखिए विद्युत धारा घनत्व, तो अपने पास फॉर्मूला होता है I equals to N E A V D, okay, I equals to N E A V D ये हमारे पास हुआ करता है। और यहां पर हमारे पास I अपॉन ए यदि कर लेता हूं मैं तो कितना आ जाएगा, एन ई वी डी, ठीक है ना, एन ई वी डी। तो यहां पर हमारे पास I इक्वल टू कितना हो गया, J, J equals to I upon A, और एन ई वी डी देखिए यहाँ पे एन ई और वी डी कितना होता है, E E tau upon M, okay. तो यहां से जे और ई में हमें रिलेशन बताना है कि विद्युत धारा घनत्व और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता में हमें रिलेशन बताना है। तो इस डेरिवेशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाइए, देखिए क्या हो रहा है। अगर आप जे को यहाँ पे रोक लें इस तरीके से, जे इक्वल टू यहाँ पे है N E square tau upon M, okay, और ये क्या बन गया, कैपिटल ई बन गया। तो जे इक्वल टू ये क्या होता है, सिग्मा, सिग्मा मतलब कि चालकता है ना, सिग्मा मतलब कि चालकता, that is equal to sigma E. तो दिख रहा है J is proportional to E, मतलब जे और ई समानुपाती होते हैं, अर्थात एक दूसरे के क्या होंगे, समानांतर होंगे। करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, ये एक दूसरे के जो होंगे क्या होंगे, ये समानांतर होने चाहिए हैं। तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा सेकेंड का A option is the correct answer.
चलिए अगला क्वेश्चन, प्रेरकत्व बहुत ही सरल क्वेश्चन है। प्रेरकत्व का मात्रक क्या होता है? एल का जो मात्रक होता है वो हेनरी होता है। किसी लेंस की क्षमता कौन से रंग के प्रकाश के लिए न्यूनतम होती है? भाई लेंस की क्षमता के बारे में बताया गया तो P is equal to one by F, okay, P is equal to one by F है और आपको बताना है कि किस रंग के लिए न्यूनतम होगी। तो आप सोचेंगे कि भाई आ, मतलब न्यूनतम, अगर फोकस क्षमता को आपको न्यूनतम बोला गया है, किसको न्यूनतम बोला गया है? लेंस की क्षमता को न्यूनतम बोला गया है, है ना। तो आपके लिए फोकल लेंथ क्या होनी चाहिए? अधिकतम होनी चाहिए। फोकल लेंथ क्या होनी चाहिए? अधिकतम होनी चाहिए। अब फोकल लेंथ के लिए फॉर्मूला क्या होता है उससे हमारे पास आएगा। सो जो लेंस निर्माता का सूत्र होता है तो one upon F equal to mu minus one और one upon R one minus one upon R two, okay, mu minus one, one upon R one minus one upon R two, ये फॉर्मूला हुआ करता है। तो देखिए जिस रंग के लिए आपका ये देखिए म्यू जितना ज़्यादा होगा, है ना, म्यू पर डायरेक्टली डिपेंड कर रहा है, म्यू जितना ज़्यादा होगा एफ उतना कम होगा, और म्यू जितना कम होगा, म्यू जितना कम होगा, म्यू सबसे कम होगा, उसके लिए फोकस लेंथ सबसे ज़्यादा होगी। मतलब एक समझिए कि म्यू अगर सबसे कम ले लोगे तो फोकल लेंथ सबसे ज़्यादा हो जाएगी, और फोकल लेंथ सबसे ज़्यादा हो जाएगी तो पावर क्या हो जाएगी, सबसे कम, ठीक है ना। और म्यू सबसे कम किसका, म्यू सबसे कम तो फोकल लेंथ ज़्यादा, फोकल लेंथ ज़्यादा तो पावर कम, और म्यू कम किसका होगा, जिसकी तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होगी। तो लाल रंग की जो तरंग दैर्ध्य हुआ करती है, लाल रंग की जो तरंग दैर्ध्य हुआ करती है वो क्या होती है, सबसे ज़्यादा। ये क्वेश्चन नंबर फोर चल रहा है, ध्यान रखिएगा, ओके। तो लाल रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर करेक्ट आंसर होगा लाल। एक बार देख लीजिए इसको कैसे हल करते हैं भाई। देखो जिस यहाँ उल्टा चलना पड़ेगा आपको, आपको फोकल लेंथ क्या चाहिए है, कम, मैं गलत बोल गया, माफ कीजिएगा, आपको पावर चाहिए कम, फोकल लेंथ नहीं। और इंग्लिश हिंदी का थोड़ा सा मेरे को प्रॉब्लम तो है ही, आप जानते हुए कि इंग्लिश से थोड़ा ज़्यादा मेरा ताल्लुकात है, तो इसलिए हिंदी में सीखने पड़ते हैं वर्ड्स मेरे को, तो थोड़ा सपोर्ट कीजिए प्लीज़। देखिए आपको पावर क्या चाहिए है, कम चाहिए है। पावर आपको कम चाहिए मतलब फोकस दूरी क्या चाहिए, ज़्यादा। अब फोकस दूरी ज़्यादा चाहिए है, है ना, पावर आपको कम चाहिए तो फोकस दूरी ज़्यादा। अगर आपकी फोकस दूरी ज़्यादा होगी, जैसे फोकस दूरी आपको ज़्यादा चाहिए है, तो फोकस दूरी ज़्यादा होने के लिए म्यू का मान क्या होगा, कम होगा। और म्यू यानी कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपवर्तनांक कम होगा, और अपवर्तनांक कम होने के लिए तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होगा, और तरंग दैर्ध्य ज़्यादा किसका होता है, लाल कलर का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है। इसलिए सबसे जो कम फोकस दूरी होगी, किसी लेंस की क्षमता न्यूनतम होगी, किस कलर के लिए होगी, लाल रंग की फोकस दूरी सबसे कम होगी। इस तरीके से अगर आप किसी लेंस से सात कलरों को फोकस करेंगे तो लाल कलर सबसे पहले फोकस हो जाएगा, और बैगनी कलर जो होता है, वॉयलेट कलर जो होता है, सबसे बाद में फोकस होगा, क्योंकि लाल कलर की फोकस दूरी कम है और बैगनी कलर की फोकस दूरी ज़्यादा है। ओके, अब देखिए एक 150 विभवांतर से त्वरित इलेक्ट्रॉन के संबद्ध तरंग दैर्ध्य की तरंग दैर्ध्य क्या होगी? तो इसका डायरेक्टली फॉर्मूला हुआ करता है आपका जो आपने डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य निकाला था तो lambda equal to H upon P करके इसका फॉर्मूला आपने निकाला था, ठीक है ना? Lambda equal to H upon P करके इसका फॉर्मूला निकाला था तो एच अपॉन पी कितना होता है आपको पता है, पी इक्वल टू होता है under root two M E, okay, under root two M E, E मतलब एनर्जी, पी इक्वल टू होता है under root two M E, और ई का मतलब क्या हुआ करता है एनर्जी, और एनर्जी कितनी होती है क्यू इंटू we, तो इलेक्ट्रॉन के लिए कितना हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन के लिए हो जाएगा H upon under root two M. मैंने बताया ना एनर्जी इलेक्ट्रॉन की कितनी होती है, एनर्जी इलेक्ट्रॉन की होती है चार्ज आवेश गुणे विभवांतर, तो यहाँ पर हो जाएगा ई इंटू we. इसको सॉल्व कर दो सारी वैल्यू रख करके, ओके, और इसको सॉल्व करके जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास जो आंसर आएगा इसका, हम्म, इसको सॉल्व कीजिए और आपके पास इसका आंसर आएगा 1.0 एंगस्ट्रॉम। ओके, इसका जो आंसर आ रहा है आप सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा कितना, 1.0 एंगस्ट्रॉम, ठीक है, यस एग्जैक्टली। तो ये 1.0 एंगस्ट्रॉम इसका आंसर आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ चलते हैं। हाइड्रोजन वर्णक्रम की लाइमन श्रेणी में विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम के किस भाग में? देखो भाई लाइमन सीरीज कहाँ से होती है? लाइमन सीरीज तब होती है जब n इक्वल्स टू, जब जो n इक्वल टू इन्फानाइट से लेके n इक्वल टू वन में इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन होता है। n इक्वल्स टू इन्फानाइट से या n equal to higher level से जो है लोअर मोस्ट लेवल में ट्रांजिशन होता है, तो इस समय सबसे ज़्यादा ऊर्जा निकलती है और ये ऊर्जा किसमें आती है? ये ऊर्जा निकलती है परावैगनी सिग्नल्स में निकलती है। इसके जो विकिरण होते हैं ये परावैगनी स्पेक्ट्रम के अंतर्गत आया करते हैं। ओके, तो इसका सिक्स्थ का आंसर है करेक्ट ए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, किसी एन प्रकार के अर्धचालक में, तो भाई एन प्रकार मतलब क्या होता है? सिलिकॉन प्लस पंच संयोजी, है ना। पंच मतलब एन मतलब निगेटिव, एन मतलब निगेटिव मतलब जिसमें क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन हुआ करते हैं। यस, तो देखिए पंच संयोजी परमाणु की अशुद्धि मिलाई जाती है तथा इलेक्ट्रॉन बहुसंख्यक धारावाही होते हैं। बिल्कुल सही, तो मेरे को इसका आंसर बी लग रहा है देखते ही, क्योंकि पंच संयोजी मतलब कि पेंटावैलेंट यानी नाइट्रोजन वाली इंप्योरिटी, नाइट्रोजन फास्फोरस आर्सेनिक, तो नाइट्रोजन तो गैस है मिलाया नहीं जाता, आर्सेनिक का जनरली यूज किया जाता है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? पंच संयोजी परमाणु की अशुद्धि मिलाई जाती है और इलेक्ट्रॉन बहुसंख्यक आवेश बहुसंख्यक धारावाही हुआ करते हैं। चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है। अब देखिए रिक्त स्थान की पूर्ति कर वाक्य आपको पूर्ण करना है। चलिए रिक्त स्थान की पूर्ति कर वाक्य आपको पूर्ण करना है। बीच में बोलना चाहूंगा मैं आप लोग को कि आप लोग पढ़ते हो बट आपके लाइक एंड शेयर नहीं होते हैं। देखो यार सपोर्ट करना चाहिए आप लोग को, जब आप पढ़ रहे हो ना तो लाइक्स तो कम से कम करो, जिससे पता चलता है कि कितने लोग पढ़ करके आ रहे हो। इतना पढ़ने के लिए टाइम निकालते हो, लाइक करने के लिए अंगूठा दबाने में कितना टाइम लगेगा।
तो प्लीज़ लाइक किया करो। लाइक करने से क्या होता है, हमारे जो रेटिंग्स होते हैं ना वो वीडियोस के वो ऊपर जाते हैं। तो आप देख रहे हो, आपके साथ और भी लोग देखेंगे, तभी तो आ, हमारे पढ़ाने का फ़ायदा निकलेगा ना कि हमें सब लोग जाने, हमें मतलब हमारा कंटेंट कितना अच्छा है ये हर जगह जाना चाहिए, हर बच्चे को इसका फ़ायदा मिलना चाहिए। तो इतनी सी मेहनत तो आप करिए प्लीज़ की शेयर करिए, लाइक करिए प्लीज़। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो ये काम ज़रूर करिए, ठीक है। और यदि ख़राब लग रहा है तो ये भी बताओ कि भाई किस कंटेंट में कहाँ पर कमी है, तो इस चीज़ को ज़रूर बताओ, तो मैं वो भी आपको सिंप्लीफाई करके हल करके उसको ही बताऊंगा। चलिए अब क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखिए सोडियम क्लोराइड एक पदार्थ है, तो सोडियम क्लोराइड प्योर नमक है। और अगर आप नमक की बात किया जाए तो नमक अगर आप लिक्विड में घोल लोगे तो फिर तो वो चालक चालक मतलब विद्युत अपघट्य है। बट ऐसा कुछ नहीं बोला है इसने, घुलित तो बोला नहीं है ना, लिक्विफाइड बोला ना, लिक्विड लिक्विड बोला ना, द्रव अवस्था में बोला है। तो मेरे ख्याल से ये जो होगा विद्युत रोधी होगा। ओके, जो नमक होता है वैसे शुद्ध अवस्था में मतलब सॉलिड स्टेट में क्या होता है, विद्युत रोधी होता है। अगला, प्रेरण प्रतिघात का एसआई मात्रक क्या होता है भाई साहब, ओम हुआ करता है। ओके, प्रेरण प्रतिघात का जो एसआई मात्रक होता है वो ओम होता है। जल के अंदर वायु का बुलबुला किस लेंस की भांति व्यवहार करता है, याद रखिएगा जल के अंदर वायु का बुलबुला अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। ओके, जल के अंदर वायु का बुलबुला अवतल लेंस की भांति व्यवहार करता है। और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर बाहर का अपवर्तनांक ज्यादा, अगर बाहर का अपवर्तनांक ज्यादा और अंदर का अपवर्तनांक अगर कम है, मतलब प्रकाश किरण ज्यादा से कम की तरह अपवर्तनांक है, तो वहां पर जो आपके पास लेंस बनेगा वो किसकी तरह व्यवहार करेगा, अवतल की तरह। और अगर कम से ज्यादा की ओर जा रहा है तो उत्तल की तरह काम करेगा, ठीक है ना। तो यहां पर जल के अंदर वायु का बुलबुला किसकी तरह काम करेगा, अवतल की तरह काम करेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ देखिए, आई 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 तीव्रता की दो प्रकाश तरंगों का किसी बिंदु पर पथांतर थ्री लैम्डा है। इस बिंदु पर परिणामी तीव्रता आपको बतानी है कि इस बिंदु पर आपको परिणामी तीव्रता कैसे होगी, तो इसके लिए फॉर्मूला लगाना पड़ेगा हमें। चलिए देखते हैं। चलिए, तो ये मैंने आपके लिए फॉर्मूला लिख दिया है। देखिए जो रिजल्टेंट परिणामी तीव्रता हुआ करती है, ये परिणामी तीव्रता का आपके सामने फॉर्मूला लिखा हुआ है। ओके, क्या है फॉर्मूला देखिए, I is equals to, okay, I is equal to I one plus I two plus two under root I one plus N two under root I two cos phi. Phi जो होता है वो क्या होता है, कालांतर होता है। अब हमारे पास क्या दिया है, वो पथांतर दिया है, हमें निकालना है कालांतर। तो कालांतर का फॉर्मूला देखिए क्या होता है, delta phi is equal to पथांतर, okay, delta lambda upon lambda into two pi, ये होता है फॉर्मूला। तो चलिए निकाल लेते हैं। यहाँ पे कितना आ जाएगा, देखिए डेल्टा लैम्डा कितना है हमारे पास में, डेल्टा लैम्डा दिया गया थ्री लैम्डा, इसको पथांतर बोलते हैं। और ये लैम्डा क्या अपने पास में, ये तरंग पथ होता है, पथ ही बोलते हैं इसको, एक तरंग दैर्ध्य, हाँ एक तरंग दैर्ध्य बोलते हैं इसको, बिल्कुल सही।
इंटू कितना है यहाँ पे टू पाई कर देना। तो देखिए लैम्डा से लैम्डा कैंसिल हो गया तो आंसर कितना आ गया सिक्स पाई, ठीक है ना। चलिए इसको सॉल्व करिए। देखिए क्या कह रहा है कि आई तीव्रता की दो तरंगें, तो ये भी कितना है आई है, ये भी कितना है आई है, plus two under root I under root I, क्योंकि दोनों तीव्रता आई आई की है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा आई, और cos of six pi, cos of कितना सिक्स पाई, कॉस छः पाई। देखो जब भी आप देखो सम पाई, सम पाई का मतलब हमेशा क्या होता है एक होता है, प्लस वन। सम पाई जो हुआ करता है, जैसे कॉस हो गया आपके पास टू पाई हो गया, फोर पाई हो गया, सिक्स पाई हो गया, ओके, इसका मान कितना होता है एक होता है। और विषम पाई का मान हमेशा क्या होता है जी, विषम पाई का मान हमेशा माइनस एक होता है, है ना। तो ये आई प्लस आई कितना हो गया टू आई, और प्लस टू आई और कॉस सिक्स पाई का मान कितना हो गया वन हो गया, ओके। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा भाई two I plus two I that is equal to four I, ठीक है। तो इसका आंसर अपने पास में कितना हो जाएगा फोर आई, करेक्ट आंसर यहाँ पे आ जाएगा फोर आई। तो कौन सा क्वेश्चन नंबर हम लोगों ने कर लिया है, हमने क्वेश्चन नंबर चार कर लिया। हाँ चलिए क्वेश्चन नंबर पांच करते हैं। प्रकाश विद्युत इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा आपतित प्रकाश की। हाँ भाई साहब, जो गतिज ऊर्जा की बात की गई है तो गतिज ऊर्जा जो होती है किसके आवृत्ति पर निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है आवृत्ति पर। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा E इक्वल टू फॉर्मूला क्या होता है, E equal to phi naught कार्य फलन प्लस अधिकतम गतिज ऊर्जा एम we square. और यहाँ पर E का मान क्या हुआ करता है, जो E का मान होता है एच न्यू होता है। क्या होता है एच न्यू। तो देखो ध्यान से, जो गतिज ऊर्जा बन रही है वो सीधे सीधे किस पे निर्भर कर रही है आवृत्ति पे। तो आपतित किरण की आपतित प्रकाश की आवृत्ति पर निर्भर करती है, इसको न्यू से भी शो करते हैं, ठीक है ना। बढ़िया क्वेश्चन। तो अब देखो कौन सा मॉडल परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं करता है, परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं करता। भाई साहब तो परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या कौन सा मॉडल नहीं करता आप बताइए। तो देखिए जो थॉमसन का मॉडल है वो परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या तो बिल्कुल नहीं करता, इसलिए पहले फेल हो गया। फिर उसके बाद रदरफोर्ड का मॉडल भी नहीं करता, तो करेक्ट आंसर आएगा थॉमसन और रदरफोर्ड दोनों। तो यहाँ पर आएगा थॉमसन एंड रदरफोर्ड, दोनों ही जो मॉडल है परमाणु की व्याख्या नहीं करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, कौन से गेट के व्युत्क्रम गेट बोलते हैं, मतलब कौन सा गेट व्युत्क्रम गेट इन्वर्टर कहलाता है। तो नॉट गेट जो होता है ना उसको आप व्युत्क्रम गेट कहते हैं, क्योंकि इसको वन दो इनपुट में तो जीरो देता है, जीरो दे दो तो वन दे देता है। तो ये गेट आपका क्या कहलाता है, इसको व्युत्क्रमक भी बोलते हैं, इसको व्युत्क्रम गेट भी बोलते हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन आए हुए हैं। थोड़ा सा क्वेश्चन मुझे ऐसा लग रहा है देखने की भी इतना डिफिकल्ट लेवल का पेपर शायद आपको ऐसा तो नहीं आता है, मतलब थोड़े से ऑब्जेक्टिव आपको मेरे को यहाँ पे देखने में डिफिकल्ट लग रहे हैं एज कंपेयर टू जो MP BOARD का पेपर होता है ना, उसने इतने डिफिकल्ट ऑब्जेक्टिव नहीं हुआ करते हैं, है ना, थोड़े से सरल टाइप के ऑब्जेक्टिव आते हैं। ऐसे आप देखिए पुराने पेपर को उठा करके इतने टिपिकल टाइप के ऑब्जेक्टिव नहीं आए हुए हैं। ये तो मतलब मुझे सी यू ए टी लेवल तक का पेपर मुझे छूता हुआ लग रहा है, तो I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि इतना कठिन ना आए, थोड़ा सा सरल आए। मतलब मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि बहुत ही कठिन है, ऐसा बिल्कुल नहीं है बहुत ही कठिन है। ये एक अच्छे स्टूडेंट, एवरेज स्टूडेंट के लिए ये पेपर, बट जिसने अच्छे से न्यूमेरिकल वगैरह लगा रखे हो, थोड़ा सा न्यूमेरिकल साइड को टच कर रहा है क्वेश्चन, न्यूमेरिकल और कंसेप्चुअल लेवल को टच कर रहा है, एकदम रटंत वाला पेपर नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। एक वाक्य में उत्तर दीजिए। किसी धारावाही प्रणालिका में संचित चुंबकीय क्षेत्र की ऊर्जा के लिए, अब देखो ये तो बिल्कुल लल्लू क्वेश्चन आ गया कि भाई सीधा सीधा हर बच्चे को रटा होता है, हाफ एल आई नॉट का स्क्वायर, आई नॉट मतलब अधिकतम धारा। किसी एयर पथ एसी परिपथ में धारा का मान दस है, आ, कौन सी आरएमएस धारा का मान, तो शिखर धारा, ये भी देखो बिल्कुल लल्लू क्वेश्चन है, मगर काफी सारे बच्चे नहीं कर पाएंगे, है ना। तो शिखर धारा पूछ रहा है, तो आपको पता है I R M S कितना होता है, I R M S होता है शिखर धारा बटे रूट टू, तो शिखर धारा कितनी हो जाएगी I R M S into root two, तो आंसर कितना आ जाएगा टेन रूट टू। ठीक है जी, ये दूसरा पार्ट हो गया इसका। विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में एक्स किरणों, प्रकाश, रेडियो तरंगों के लिए किस भौतिक राशि का मान समान होगा? वाह भाई साहब, देखिए इसमें कह रहा है कि इनके लिए कौन सी भौतिक राशि, भाई ये जितनी भी तरंगे हैं प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगे, ये सबके सब समान वेग से गमन करती हैं निर्वात में थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर लिखना है आपको प्रकाश का वेग या वेग, इनका इनका जो वेग होगा वो समान होगा। यंग के द्विलिस्ट प्रयोग में दोनों स्लिट के बीच की दूरी को बढ़ाने पर, दोनों स्लिट के बीच की दूरी को बढ़ाने पर क्या प्रभाव पड़ेगा? दोनों स्लिट के बीच की दूरी अगर आप बढ़ाएंगे तो क्या प्रभाव पड़ेगा? देखिए फॉर्मूला क्या होता है, बीटा, फ्रिंज की चौड़ाई का जो बीटा होता है that is equal to होता है lambda D upon small D, है ना, lambda D upon small D ये हुआ करता है, है ना। अगर आप दोनों स्लिट के बीच की दूरी, जैसे जब आप प्रयोग करते हैं तो एक स्लिट आप ऊपर लेते हैं और एक स्लिट आप नीचे लेते हैं, तो ये स्लिट क्या होती है एस वन और ये स्लिट होती है एस टू, और यहाँ से कुछ इस तरीके से जो तरंगाग्र होता है ये आगे बढ़ा करता है, ठीक ना। ये देखो तरंगाग्र, ये किरणें दिख रही हैं आपको। अब कह रहा अगर इन स्लिट के बीच की आप दूरी बढ़ाओगे, इन स्लिट के बीच की दूरी बढ़ाओगे, तो चलो भैया बढ़ाओ दूरी। ये देखो अगर इस स्लिट के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं स्मॉल डी, क्या बोलते हैं इसको स्मॉल डी, यहां से लेकर के यहां तक की दूरी को क्या बोलते हैं स्मॉल डी। अब कैपिटल बी डी क्या होता है, कैपिटल डी जो होता है वो पर्दे तक की दूरी हुआ करती है, मतलब यहां से जहां प्रतिबिंब प्राप्त कर रहे हो तो ऊपर कैपिटल डी आता है, नीचे स्मॉल डी आता है। अगर आप डी बढ़ाओगे तो साफ साफ है बीटा कम होगा। बीटा क्या होता है फ्रिंज की चौड़ाई, फ्रिंज की चौड़ाई। तो आंसर क्या होगा, यदि बढ़ाओगे तो फ्रिंज पर क्या प्रभाव होगा, आंसर इसकी चौड़ाई घट जाएगी, फ्रिंज की चौड़ाई जो होगी कम हो जाएगी। तो लिख देना है यहां कि फ्रिंज की चौड़ाई, चौड़ाई क्या हो जाएगी भैया, कम हो जाएगी, है ना, कम हो जाएगी, फ्रिंज की चौड़ाई यहां पे कम हो जाएगी। चलो भाई, एक इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के लिए गतिज ऊर्जा समान है, किस कण के लिए डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य अधिक होगा? बहुत बढ़िया, देखो इनके लिए गतिज ऊर्जा जो है दोनों के लिए समान दी गई है, ठीक है ना। अब ये फिर से वही क्वेश्चन जो है उसी लेवल पे आ चुका है जो अभी हम छोड़ करके आए थे, मतलब छोड़े नहीं है, ऊपर किया था। आपको याद होगा मैंने बताया था जो तरंग दैर्ध्य होता है डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य, वो होता है lambda equal to H upon P. समझना अच्छे से, lambda equal to H upon P.
ठीक है ना। अब क्या, अब देखो भाई, lambda equal to H upon P है, H upon under root two M E ये होता है, है ना, lambda equal to H upon under root two M E, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि दोनों की गतिज ऊर्जा समान है। गतिज ऊर्जा क्या होती है, ई, ई कांस्टेंट है, टू भी कांस्टेंट रहेगा, तो जिम्मेदारी कौन झेलेगा, एम झेलेगा। साफ साफ दिख रहा है लैम्डा इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो रहा है किसके, अंडर रूट एम के, मतलब जिसका मास ज्यादा होगा उसकी तरंगदैर्ध्य क्या होगी, कम होगी। तो प्रोटॉन का मास ज्यादा होता है, इलेक्ट्रॉन का मास कम होता है, तो जिसका द्रव्यमान ज्यादा, मास यानी द्रव्यमान, उसकी तरंगदैर्ध्य कम, तो लैम्डा प्रोटॉन कम होगी और लैम्डा इलेक्ट्रॉन क्या होगी, ज्यादा, क्योंकि जिसका द्रव्यमान ज्यादा उसकी तरंगदैर्ध्य कम। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भैया किसके लिए तरंग दैर्ध्य का मान अधिक होगा, तो इलेक्ट्रॉन के लिए जो होगा तरंग दैर्ध्य का मान जो होगा अधिक होगा, क्योंकि प्रोटॉन की जो प्रोटॉन का द्रव्यमान ज्यादा है तो प्रोटॉन की तरंग दैर्ध्य कम और इलेक्ट्रॉन का तरंग दैर्ध्य क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, lambda P less than lambda E, done. Okay, तो ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन है, मतलब इस लेवल का क्वेश्चन मैं कहूँगा नीट वगैरह में आता है, है ना, इसमें दे दिया है ये क्वेश्चन, मतलब नीट के जो एग्जाम हुआ करता है बायोलॉजी वगैरह वालों के लिए, डॉक्टर की परीक्षा जो होती है उसमें आता है ये एंट्रेंस मेडिकल का, वहाँ पे आता है। तो फिर भी मैं तो चाहूँगा कि ऐसे क्वेश्चन आने चाहिए, एक लेवल डेवलप हो बच्चों का, बच्चे अच्छा करके आए। थोरियम नाभिक का प्रति कितना है, तो अब इसमें इसके नाभिक में कितने न्यूट्रॉन है, कह रहा नाभिक में कितने न्यूट्रॉन, तो यार न्यूट्रॉन निकालना बहुत ही सरल होता है, ऊपर वाले में से नीचे वाले को माइनस कर दो, तो 234 में से आप क्या करो, 90 को माइनस कर दो, तो इधर बच गया 4, 13 में से 9 गए, ओके, तो कितना बच गया, 4 बच गया, 144। तो करेक्ट आंसर इसका कितना होगा, 144 न्यूट्रॉन होंगे। अब कह रहा है एंड गेट के लिए बूलियन व्यंजक लिखो, तो आंसर क्या होता है, देखो एंड गेट ये होता है, ये एंड गेट हुआ करता है, इसका जो आउटपुट निकलता है इसको हम क्या बोलते हैं, वाई। इसके दो इनपुट होते हैं ए और बी, हम लिखते हैं y equal to A into B, मतलब जो आउटपुट होता है वो दोनों का क्या होता है, लगभग प्रोडक्ट हुआ करता है। तो आंसर क्या हो गया, y equal to A into B. तो दोस्तों ये पहला पार्ट हमने इसका कर लिया है, पहला पार्ट मतलब कि शुरुआती तीन क्वेश्चन। तो कैसा लगा आप लोग पहले रिकमेंड कीजिए, कैसे लगे आपको मेरा सोल्यूशन, फिर इसके बाद मैं आपको सेकेंड वाला पार्ट बहुत ही जल्द बना करके भेजूंगा। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय।